Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास ई बुक्स और E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम class 10 सोशल साइंस economics का जो हमारा Chapter है development, उसका जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है income and other criteria, right? Income and other criteria, okay. तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से जब कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है कि कौन सी कंट्री डेवलप्ड है या कौन सी कंट्री डेवलपिंग है, कोई कौन सी अंडर डेवलप्ड है, अभी तक नहीं हुई है पूरे तरीके से, ठीक है। तो अगर हम देखें तो कंट्रीज के लिए एक ही एक चीज़ सामने आती है, income. Income के बेसिस पे बोल देते हैं हाँ भाई ये डेवलप्ड है, अच्छी खासी income है। क्या और भी ऐसे क्राइटेरिया होते हैं जिनको देखा जाता है किसी कंट्री को डेवलप्ड बोलने के लिए, राइट? कितना वो डेवलप्ड है, कितनी नहीं है, तो वो सारी चीज़ें जो है हम यहाँ देखेंगे। अब देखिए, जैसे कि हर चीज़ में ना क्राइटेरियाज होते हैं मेजर करने के लिए ताकि पता चले, ठीक है। जैसे अब आपके एग्जाम्स होते हैं तो वहाँ पे एक टेस्ट जो है वो क्राइटेरिया है कि कौन फर्स्ट आएगा, कौन सेकंड आएगा, कौन थर्ड आएगा, किसने अच्छे से पढ़ाई नहीं की है, ठीक है। तो इस तरीके से वो जो आपके मार्क्स है, वो जो आपके टेस्ट हो रहे हैं, वो एक क्राइटेरिया है आपका उस क्लास को पास करने के लिए। अगर हम लोग बात करें कि जैसे एक बोलते हैं एक अच्छा स्टूडेंट की बात करते हैं, अब कुछ लोग बोलते हैं हर किसी के लिए क्राइटेरिया डिफरेंट डिफरेंट होता है। कोई बोलता है जैसे आप एक अच्छे स्टूडेंट है, एक गुड स्टूडेंट की डेफिनेशन, कोई बोल रहा है हाँ भाई जो मार्क्स अच्छे लाता है, जो एकेडमिक्स में अच्छा है वो एक अच्छा स्टूडेंट है, एक इंसान ये बोल रहा है। दूसरा बोल रहा है कि नहीं नहीं जो ऑलराउंडर है भाई मार्क्स भी अच्छे ला रहा है और स्पोर्ट्स में भी अच्छा है, डिबेट्स भी करता है, वो एक अच्छा स्टूडेंट है, वो एक क्राइटेरिया है। एक बोल रहा है कि वो एक अच्छा स्टूडेंट जो सिर्फ स्पोर्ट्स में अच्छा है, बाकी एक टैलेंट होना चाहिए, बाकी नहीं भी चलेगा। तो इस तरीके से हर कोई जो है अपने अपने क्राइटेरिया जो है बनाता है। इसी तरीके से कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए सबसे पहला जो क्राइटेरिया आता है वो income है। शायद वो सही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो चलिए अभी देखते हैं। सबसे पहले how to compare different countries and states, किस तरीके से हम डिफरेंट कंट्रीज एंड स्टेट्स को जो है कंपेयर करते हैं। सबसे पहले how does a teacher compare different student, ठीक है, किस तरीके से कौन सा स्टूडेंट किससे कैसे डिफरेंट है, हाइट के बेसिस पे, हेल्थ के बेसिस पे। हमें अब अभी हम एकेडमिक्स वाले पार्ट की बात नहीं कर रहे, ठीक है, कि हाँ भाई वो छोटे, अब जैसे क्लास में अरेंजमेंट करने, कौन आगे बैठेगा कौन पीछे बैठेगा, तो हाइट के बेसिस पे मैम ने बता दिया कि भाई आप लंबे हो ना, आप थोड़ा पीछे बैठो, आप छोटे हो तो आप थोड़ा सा आगे बैठो, सबको दिख जाए, राइट। तो इस तरीके से हेल्थ के बेसिस पे, टैलेंट के बेसिस पे, इंटरेस्ट के बेसिस पे। तो एक मैम कहेंगी भाई ये जो है ना ये मेहंदी बहुत अच्छा लगाती है लड़की, ये जो बच्चा ना ये ड्राइंग में बहुत अच्छा है, तो वो ये आपके टैलेंट्स है, इंटरेस्ट और सबके डिफरेंट डिफरेंट है, right. The criteria use depends on the purpose of comparison. किस के लिए जो है पर्पस क्या है हमारा कंपैरिजन का। जैसे अब मान लीजिए हम देख रहे हैं कि आपके जो 10th क्लास है उसमें जो है कौन एक अच्छा बच्चा है, तो इसके लिए यूटीज कराए गए। यूटी करा के भाई क्राइटेरिया ये था कि जिसके भी 15 से ऊपर आएंगे वो एक अच्छे स्टूडेंट्स पे काउंट होंगे, जिसके कम आएंगे वो अभी उनको और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, जिसके 15 है वो एवरेज स्टूडेंट है। तो इस तरीके से वो यूटी क्राइटेरिया जो है वो आपके लिए सेट कर दिया गया कंपेयर करने के लिए। Teacher use different criteria to choose a sports team, है ना। जब स्पोर्ट्स टीम चूज करिए तो डिफरेंट है भाई, देखा जाएगा कि कौन जो बच्चा है, और एक मान लीजिए एक रेस कंडक्ट कराएगी। अब क्या है कि मान लीजिए एक स्कूल जो है नेशनल लेवल के कंपटीशन में जा रहा है, तो स्पोर्ट्स में जो बच्चे अच्छे होंगे उन्हीं को तो पहले लेंगे, फिर पहले स्कूल लेवल पे उनका कंपटीशन कराया जाएगा तो पता चलेगा कि कौन जो है वहाँ पे ले जाने के लायक है। तो इस तरीके से स्पोर्ट्स टीम बनाई जाएगी, राइट। एक डिबेट टीम जा रही है तो अब मान लीजिए कोई बच्चा स्पोर्ट्स में अच्छा है, उसको डिबेट में थोड़ी ले जाएंगे, या डिबेट में अच्छा है, माना कि दोनों में अच्छे हो सकता है, कोई बच्चा ऐसा भी हो सकता है जैसे आप लोगों की सब चीज़ों में भी अच्छे हो सकते हो, है ना। तो डिबेट टीम है तो डिबेट टीम के लिए तो कि कौन कितनी ज़्यादा देर तक बोल पाएगा, तो उसके लिए क्या हुआ कि स्कूल में ही कंपटीशन अरेंज कराया गया। पहले तो क्लास लेवल पे हुआ कि हाँ भाई इस क्लास से दो बच्चों के नाम दीजिए जो डिबेट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। चलिए जी वो दो बच्चे हर क्लास से आए, सिक्स क्लास सेवेंथ क्लास से दो बच्चे आए, ठीक है, एट्थ क्लास से दो बच्चे आए, नाइन्थ से दो बच्चे आए और टेंथ से दो बच्चे आए सामने, ठीक है। अब इन चारों बच्चों, आठों बच्चों में कंपटीशन हुआ। अब आठों बच्चों में से कंपटीशन होने के बाद जो है हमें पता चला कि हमारे स्कूल में जो यहाँ पे 10th क्लास की एक लड़की थी, एक बच्ची थी, उसने बहुत अच्छा जो है बात बोला डिबेट में। तो अब उनका नाम आगे आया कि हाँ भाई कोई एक्स गर्ल है जिसने बहुत अच्छे से जो है डिबेट किया, ठीक है। अब जो वो डिबेट के लिए उस लड़की को तैयार किया गया और फिर उनको आगे जो है वो भेजा गया। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरियाज और मेजरमेंट जो है वो लिए जाते हैं कंपेयर करने के लिए, right. Still if some purpose we have to choose the criterion for all round progress of children in the class, how shall it be done? किस तरीके से वो किया जाएगा ऑल राउंड उसकी जो प्रोग्रेस को चेक करने के लिए। कभी-कभी हम देखते हैं ना कि देखिए एकेडमिक्स भी होते हैं स्कूल्स में, स्पोर्ट्स भी होते हैं, डिबेट भी होते हैं, ठीक है, एनवायरमेंटल एक्टिविटीज़ होती रहती है, प्लांटेशन ड्राइव्स वगैरह। तो देखेंगे कि ओवरऑल कौन सा बच्चा हर किसी में एक्टिव था, है ना, कि एकेडमिक्स में भी अच्छा था, कंपटीशन में भी पार्टिसिपेट करे। एक बच्चा सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक्स में ही अच्छा है, उसके अलावा उसको कुछ भी नहीं आता है, तो क्या आपको लगता है कि वो बिल्कुल ही, टीचर्स तो बोलेंगे हाँ भाई जिसके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं वो बहुत अच्छा है, पर मैं एज एक टीचर देखूंगी क्या पता कोई बच्चा स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा हो, ठीक है, कोई बच्चा डिबेट में बहुत अच्छा हो, हर किसी का अपना अपना टैलेंट है। ओके, चलिए, Usually one or more person important characteristic of person is considered and compared. मैंने बताया ना, एक या एक से ज़्यादा जो कैरेक्टरिस्टिक, देखिए सबके जो है अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Of course, there can be differences about what are important characteristics. There should be formed on the basis of comparison, friendliness and spirit of cooperation, creativity और मार्क्स सिक्योर्ड, है ना। देखिए हर कोई बच्चा जो है डिफरेंट, किसी किसी का टैलेंट देखा जाए, हर किसी का नेचर डिफरेंट होता है, कौन बच्चा कितने अच्छे से कॉपरेट कर रहा है, क्रिएटिविटी, मार्क्स, हर चीज़ ओवरऑल जो है वो देखी जाएगी, राइट। तभी उसको क्या बोलेंगे, this is true development to, वही एक ट्रू development है। चलिए, फॉर कंपेयरिंग कंट्रीज, कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए सबसे पहला जो क्राइटेरिया आता है वो है income, बल्कि ओल्डेस्ट क्राइटेरिया में है ये। देखिए एक, अ, ऐसी चीज जिससे सभी को कंपेयर किया जाता है, income. इसके पास ज़्यादा पैसे है ये रिच है, इसके पास कम है ये गरीब है, बस इस तरीके से जो है सिंपली एक कंपैरिजन। और ये पुराने टाइम से लेके आज तक ओल्डेस्ट मेथड जो है किसी को कंपेयर करने का वो क्या है, पैसा कितना है, कितना दिख रहा है सामने वाले के पास। हम मानते हैं कि जिसके पास जितना income दिखेगी वो उसका जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उतना ही अच्छा होगा। For comparing countries their income is considered to be one of the most important attribute. ठीक है, कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, ठीक है, income is considered to be one of the most important attributes. Clear है? अगर हम लोग बात करें कंट्रीज विद हायर income, जिन कंट्रीज की हायर income है आर मोर डेवलप्ड, ज्यादा डेवलप्ड है वो, then others with the less income. Simple simple देख रहे हैं, अभी हम सबको किसको कंपेयर करें, income को। हमने देखा इस कंट्री की income ज्यादा है तो वो क्या है भाई, एक वेल डेवलप्ड कंट्री है। एक कंट्री है जिसकी income कम है तो वो डेवलप्ड नहीं है, लेस डेवलप्ड है। ठीक है, countries with higher income are more developed than other with less income. This is based on the understanding that more income, हम हमेशा क्या समझते हैं, means more of all things. जिनके पास ज़्यादा income है उनके पास ज़्यादा चीज़ें हैं, ज़्यादा क्वालिटी ऑफ लाइफ है, उनका स्टैंडर्ड जो है वो हाई है, वो अच्छे से जो उनको चाहिए वो उस income के बेसिस पे ले लेंगे, right. That human beings need, ठीक है, whatever people like and should have They will be able to get with greater income. देखिए जिसकी ज़्यादा income होगी, अब जैसे कम income है, दो फैमिलीज में ही कंपेयर करते कि एक फैमिली है जिसकी income कम है तो ऑब्वियसली उसको अपना मन मार के रहना पड़ेगा क्योंकि उसी से हम चीज़ें खरीदते हैं। तो अगर वो नहीं है तो वो जितना है उतने में ही गुजार, लेकिन जिसके पास हायर income है वो गाड़ी भी लेने की सोचेगा, घर भी लेने की सोचेगा और भी आगे चीज़ें। लेकिन जिसके पास बहुत कम income वो पहले सोचेगा हमारे जो बेसिक नीड्स है एटलीस्ट वो पूरी हो जाए, राइट। तो so greater income itself is considered to be one of the most important goal. तो अच्छी income होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, right. The income of the country is the income of all the resident of the country. This give us the total income of the country. देखिए, what is the income of a country? एक कंट्री की income क्या होती है? देखिए, the income of the country is the income of all the resident. जितने भी लोग उस कंट्री में रहते हैं उनकी जो income होती है, this gives you the total income of the country. बहुत सिंपल सी एक डेफिनेशन है कि टोटल income क्या है। टोटल income क्या है? अब मान लीजिए मैंने पूछा आपकी फैमिली की टोटल income क्या है, तो आपने देखा कि आपकी फैमिली में आपके फादर जो है वो अर्न करते हैं, ठीक है, आपकी मदर भी वर्किंग है, राइट, आपकी मदर भी वर्किंग है, आपका ब्रदर है एक बड़ा, वो भी वर्किंग है, ठीक है। हम फैमिली की income पूछ रहे हैं, ब्रदर भी, तो ये तीन मेंबर्स जो है आपकी फैमिली के ये वर्क करते हैं। तो आपने देखा कि फादर को मिलते हैं फिफ्टी थाउजेंड, मदर को भी फिफ्टी थाउजेंड मिलते हैं, वो एक टीचर हैं, और ब्रदर को मिलते हैं थर्टी थाउजेंड, राइट। तो इस तरीके से आपने बोला मैम मेरी फैमिली income वन लाख थर्टी थाउजेंड है, राइट। मेरी फैमिली income कितनी है, वन लाख थर्टी थाउजेंड है, क्योंकि फिफ्टी, फिफ्टी एंड थर्टी। तो ये आपकी फैमिली, आप ये नहीं पूछा आपके फादर की income इंडिविजुअली कितनी है, मदर की income कितनी है। तो इसी तरीके से जितने भी रेजिडेंट्स इंडिया में रहते हैं उनकी जो टोटल income होगी वो होगी income of a country. The income of the country is the income of all the residents of the country. This gives us the total income of the country, right? ये आपको क्या देगी? Total income of the country. Next, चलिए comparison through per capita income. Per capita income क्या होती है? Per capita income very important है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। पहले तो इसके दो नाम याद रखते हैं, इसे पर कैपिटा income और एवरेज income भी बोलते हैं।
दोनों वर्ड ध्यान से फोकस। पर कैपिटा income लिखा जाए एग्जाम में, एवरेज income लिखा जाए, दोनों का मतलब सेम है। ठीक है, दोनों का मतलब क्या है? सेम है। पर कैपिटा income और एवरेज income दोनों ही आपकी सेम है। तो देखिए पर कैपिटा income का फॉर्मूला क्या होता है? Total income of a area, area मतलब वहां पे जितनी भी जो लोग हैं उनकी जो income है divided by the total population. ठीक है, divided by the total population कितनी है। ओके, देखिए it measures the average income earned per person in an given area in a specified year. उस स्पेसिफिक ईयर में वहां के जो लोग हैं, उस कंट्री के जो लोग हैं, एरिया मतलब उस कंट्री के जो लोग हैं उनकी जो income है उसको पॉपुलेशन से जब डिवाइड किया जाएगा तो आएगी आपकी पर कैपिटा income. मान लीजिए पर कैपिटा income, मान लीजिए टोटल income ऑफ एरिया मतलब total income of the country कितनी आई? 5000 आई। Total income of the country उस ईयर में कितने भी 5000 उस ल-, ए, मतलब उस कंट्री के लोगों ने उस साल में कमाया। एंड टोटल पॉपुलेशन थी कितनी? 10 लोग, 10 लोग वहां पर रहते थे। पूरी कंट्री में कितने लोग रहते थे? 10। 0 से 0 कटा, कितना बचा? 500। तो पर पर्सन की पर कैपिटा income कितनी आ गई? 500 रुपीज। कितनी आ गई आपकी? 500 रुपीज। ठीक है, तो इस तरीके से तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। मान लीजिए आपको दिया भी जाएगा तो total income of that area divided by total population उस एरिया की जो है आपके सामने आ जाएगी पर कैपिटा income. तो वो जो हमारी कंट्री ए थी उसमें हर पर्सन एवरेज जो income है वो कितनी है? 500 रुपीस है। कितनी है? 500। तो पर कैपिटा income को हम और क्या बोलते हैं? एवरेज income भी बोलते हैं। मेजर्स द एवरेज income क्या निकालती है? क्योंकि इसे एवरेज income, क्योंकि एवरेज income ही निकाल के निकल रही है ना ये। Earned per person in a given area in a specified year, specific year में। वर्ल्ड बैंक जो है, आपको पता है हमारा जो वर्ल्ड बैंक है, ये क्वेश्चन भी आता है, ध्यान से फोकस करेंगे। वर्ल्ड बैंक कौन सा क्राइटेरिया यूज करता है किसी भी कंट्री के लिए, तो वो भी पर कैपिटा income का क्राइटेरिया यूज करता है किसी भी कंट्री के लिए जो है। ठीक है, वर्ल्ड बैंक ध्यान से देखेंगे, वर्ल्ड बैंक जो है वो क्लासिफाई करता है कंट्रीज को on the basis of their per capita income. किसके बेसिस पे? पर कैपिटा income के बेसिस पे। अगेन पहले हमने पढ़ा, इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना, पर कैपिटा income, इसे एवरेज income भी बोलते हैं क्योंकि एवरेज income निकली ना। देखिए हो सकता था उन 10 लोगों में किसी की तो 1000 भी हो, किसी कोई 100 भी नहीं कमाता, लेकिन जब एवरेज हमने निकाला तो कितना है, 500। ठीक है, अब एक रिक्शा वाले की सैलरी देखेंगे तो वो मान लो 1000 रुपए कमा रहा है, एक इंसान यहाँ पे करोड़ों भी कमा रहा है, लेकिन हमने एवरेज देखा है सबका कि एवरेज। अब ये तो नहीं कि रिक्शा वाले के पास 10 लाख रुपए या उस इंसान के पास 10 लाख है, उसके पास करोड़ों है उसके, पर हमने एक एवरेज निकाला। ठीक है, तो एवरेज income जो है वो मेजर की जाती है, the average income earned per person in a given area in a specific specified year. ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक कौन सा क्राइटेरिया आपका यूज करता है किसी भी कंट्री को मेजर करने के लिए, पर कैपिटा income. तो वर्ल्ड बैंक ने क्या, कौन सा क्राइटेरिया यूज किया, पर कैपिटा income आपका, राइट। अब देखिए limitation of per capita income method. Per capita income में हम क्या देख रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ किसको देख रहे हैं, income को देख रहे हैं। हम एक एवरेज income देख रहे हैं कंट्री की। ठीक है, तो इसकी भी तो लिमिटेशन है। अब देखिए मान लीजिए एक कंट्री का एक कोई रिच पर्सन है, मान लीजिए एक, एक ए पर्सन है, उसकी जो सैलरी है मतलब वो कमाता है 40,000 रुपीज, राइट, और एक पर्सन है वो कमाता है 5 रुपीज, एक बी है जो कमाते हैं 5 रुपीज। अब क्या है, एक सी है जो कमा रहे हैं 100 रुपीज। अब क्या है कि इन सब की income को डिवाइड करके जो है इस तीनों से, मतलब ये तीन पॉपुलेशन का पार्ट है, इन तीनों को, ये तीन जो लोग हैं वो पॉपुलेशन में A plus B plus C divided by तीन लोग हैं तो 3 की पॉपुलेशन हो गई। तो ये टोटल कितना आ जाएगा कि एक एवरेज ऑन एन एवरेज जो है एक income आ जाएगी। मान लीजिए हमें देखने को मिला इन तीनों की जो income है वो इस तरीके की बनी 20,000, तो आपको क्या लग रहा है बी वाले की 20,000 थी, उसकी तो सिर्फ 5 रुपए थी, क्या इनकी है, इनकी तो ज़्यादा है, इनकी तो 40,000 है, उनकी तो बहुत, तो सब में इतना ज़्यादा डिफरेंस है। वो ऑन एन एवरेज एक ओवरऑल बता रहा है, वो पूरे तरीके से जो है एक सही मेजरमेंट नहीं देता है, राइट। तो अगर देखिए while averages are useful for comparison, देखिए कंपेयर करने के लिए एवरेज ठीक है, राइट, लेकिन they also hide the disparities, असमानताओं को वो छुपाता है।
It only tells about the income of a nation. सिर्फ और सिर्फ क्या बता रहा है? पर कैपिटा income. Income किसकी? नेशन की, and not the way it distributed among the citizen. हमें नहीं पता चल रहा ना किसकी कितनी है। हमें एक ओवरऑल एवरेज income आई, हमें एक ओवरऑल एवरेज income आई, मान लीजिए 50,000 ओवरऑल income आ रही है, हमें नहीं पता किसकी 1 है, हमें नहीं पता किसकी 500 है इसके बीच में, हमें नहीं पता इसमें किसी की 10,000 भी हो सकती है। ऑन एन एवरेज हमारे पास 50,000 आ रहा है, ठीक है, पूरी कंट्री की income. तो हमें नहीं पता उसमें तो सबकी, ये, ये दिखा रहा है कि पूरी कंट्री में हर पर्सन के पास, पर पर्सन के पास 50,000 रुपये, लेकिन उसमें से एक तो था उनके पास सिर्फ 1 रुपी था, एक पर्सन था उसके पास 500 रुपीज था, ये एक एवरेज आ रहा है, right. It only tells about the income of a nation की income बता रहे हैं एंड not the way किस तरीके से ये लोगों में डिस्ट्रीब्यूटेड है, किसकी कितने, कुछ नहीं, ठीक है। It only takes into account the economic aspect, और ये सिर्फ और सिर्फ एक ही एस्पेक्ट देख रहा है। भाई किसी कंट्री को हम लोग एक ही बेसिस पे देख रहे हैं, सिर्फ income के बेसिस पे, सिर्फ पैसा ही जरूरी है। हमने पीछे भी देखा था जब हम गोल्स की, income and other goals की बात भी कर रहे थे, क्या सिर्फ एक कंट्री को income ही चाहिए होती है? एक अच्छी लाइफस्टाइल के लिए सिर्फ income ही देखनी होती है, ठीक है। आप बाकी चीजें, पैसा बहुत है, मान लीजिए कंट्रीज में बहुत सा-, बहुत, जब कोरोना आया, पेंडेमिक का टाइम पीरियड था, तो हमने देखा कि लोगों के पास लाखों लाखों रुपए थे, लेकिन अगर एक अच्छा एनवायरनमेंट नहीं था, लोग हेल्दी नहीं थे, तो उस पैसे का क्या फायदा। तो हेल्थ भी एक फैक्टर है, है ना, एजुकेशन भी एक फैक्टर, सारी चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ income से तो बातें पूरी नहीं होंगी ना हमारी। तो it only takes into the account economic aspect को ये लेता है and ignores other life and social aspects of life, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर देता है। सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड बैंक कौन से क्राइटेरिया को ले रहा है? पर कैपिटा income को, बाकी कुछ नहीं ले रहा है। What about the health, what about the education, environment facility के बारे में क्या भाई, right. All other condition necessary to become a developed nation are ignored, बाकी कंडीशंस जो है उनको इग्नोर कर दिया जाता है, सिर्फ और सिर्फ income के बेस से ही डिसाइड किया जाता है ये डेवलप्ड कंट्री है, ये डेवलपिंग कंट्री है, सिर्फ और सिर्फ किसके बेसिस पे? income के बेसिस पे। अब देखिए 1 मार्क के अकॉर्डिंग आपका इक्वेशन तो क्लियर है कि वर्ल्ड बैंक जो है कौन सा क्राइटेरिया यूज करता है कंपैरिजन के लिए, तो पर कैपिटा income, राइट। अब देखिए वर्ल्ड development रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करें, अब देखिए 1 मार्क में एक और चीज फोकस मैं इसलिए कर रही हूँ भाई, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज्यादा हो गए तो छोटी-छोटी चीजों को फोकस करते हैं वो लोग। तो वर्ल्ड development रिपोर्ट जो है वो कौन देता है? World bank.
कौन दे रहा है? वर्ल्ड बैंक आपका। तो वर्ल्ड development रिपोर्ट जो है वो दी जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। Brought out by the World Bank, the criteria is used in classifying countries. Countries को क्लासिफाई करने के लिए countries with per capita income of, अब ध्यान से देखेंगे पर कैपिटा income, देखिए कुछ बच्चों की बुक में पर कैपिटा income डिफरेंट दिखेगा। अब आप बोलेंगे मैम हम किसको सही माने, आपको जो है ncert में जो अभी रैशनलाइज्ड बुक्स है उसके अकॉर्डिंग जो नया है उसको अपडेटेड रखना है। अगर आपने पुरानी बुक्स किसी फ्रेंड की ली है और आप नहीं, नहीं ले सकते हैं तो भी ncert का एक ई पाठशाला करके ऐप है, वहां जाके आप कोई भी बुक ओपन कर सकते हैं, तो वहां से चेक कर लीजिएगा। वहां पे रैशनलाइज्ड ही आपका सिलेबस है, बुक्स भी रैशनलाइज्ड है, ठीक है, तो वहां से आप चेक कर लीजिएगा। और countries with per capita income, जिनके जो पर कैपिटा income है, ध्यान से देखिए, यूएस डॉलर 49,300, ठीक है, डॉलर्स की बात हो रही है, डॉलर्स में देख रहे हैं हम, ये भी याद रखना, किस में देख रहे हैं per capita income, World Bank देख रहा है पर किस में देख रहा है, डॉलर्स में देख रहे हैं। तो जिस भी कंट्री की per capita income four forty nine thousand three hundred per annum है एंड अबव या उससे ज्यादा 2019 में आर कॉल्ड हाई income और रिच कंट्रीज। क्लियर है? तो हमने क्या देखा, वर्ल्ड बैंक जो है, वर्ल्ड बैंक एक रिपोर्ट रिलीज कर रहा है। कौन सी रिपोर्ट है वो? World development report. World development report, right, कौन रिलीज कर रहा है आपका? World bank. अगर हम लोग बात करें तो इसमें अगर हम कैसे क्लासिफाई कर रहे हैं, अगर जिस कंपनी की, कंपनी सॉरी, जिस कंट्री की यूएस डॉलर 49,300 से अबव जो है पर एनम income है, एवरेज income की बात हो रही है, पर कैपिटा income, ठीक है, तो उसको क्या डिक्लेयर किया जाएगा? रिच कंट्री है भाई, वो हाई income कंट्री है, रिच कंट्री है। वो कंट्रीज किस में काउंट होगी? रिच कंट्रीज में काउंट होगी, ठीक है। वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट दी, नाम है वर्ल्ड development रिपोर्ट। वन मार्क में पूछा जा सकता है वर्ल्ड development रिपोर्ट कौन देता है? वर्ल्ड बैंक। कौन से क्राइटेरिया को यूज करिए? income. अब income में देखिए 2019 के अकॉर्डिंग 49,300 जो है पर एनम, अगर उससे यूएस डॉलर में, स्पेशली डॉलर्स में जो है, अगर किसी कंट्री की income है पर एनम, किसी पर्सन की पर कैपिटा income इतनी है किसी कंट्री में, तो वो है आपकी रिच कंट्रीज काउंट होगी। And those with per capita income of US dollar 2500 और लेस, उससे कम है, are called low income countries. ठीक है, जिनकी जो पर कैपिटा income है वो यूएस डॉलर 2500, राइट, 2500 से कम है, वो आपकी क्या है, वो है आपकी less income, less income countries, right. तो ये है आपका, हमने क्या देखा, हमने देखा वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट निकाली, वर्ल्ड development रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग जिस कंट्री के पास यूएस डॉलर 49,300 पर एनम एक एवरेज income आ रही है वो एक रिच कंट्री है। वो दूसरा क्राइटेरिया मतलब जिसके भी यूएस डॉलर 2500 से कम है, यूएस डॉलर 2500 से कम है, ठीक है, वो क्या है आपकी लेस income कंट्रीज, या जिनको हम क्या बोलते हैं poor countries, low income countries हैं वो हमारी। ठीक है, देखिए average income, while average are useful for comparison, वो डिस्पैरिटीज को भी हाइड करती है, भाई सही कंपैरिजन नहीं देती हैं। अगर हम बात करें एवरेज income जो है वो एवरेज income है, उसमें अंबानी का अंबानी जो है उनका पैसा भी जुड़ा हुआ है, जो एक रिक्शा वाले उनका भी जुड़ा हुआ है। अब रिक्शा ऐसे तो लाखों रिक्शा वाले की, लाखों क्या करोड़ों रिक्शा वालों की income भी उनसे मैच नहीं कर पाएगी, राइट, लेकिन उसी में हम सबकी काउंटेड है, मेरी भी काउंटेड है। तो इस तरीके से जो है वो एक डिस्पैरिटी जो है, असमानता जो है वो बनी रहती है, क्योंकि वो सही कैलकुलेशन तो नहीं होती, किसी की बहुत ज़्यादा है, किसी की बहुत कम है, किसी की, लेकिन सबकी ऑन एन एवरेज वहाँ दिखाई जाती है। अब मान लो 3 लाख आई हमारी कंट्री कि सपोज करो कि आया कि हर पर्सन की income जो है वो 3 लाख है, क्या टाटा की income 3 लाख होगी टाटा सर की, या क्या हम बात करें अंबानी सर की 3 लाख होगी, या किसी और भी जो कोई रिच पर्सनालिटीज़ है उनकी सिर्फ 3 लाख होगी, ठीक है, या फिर बेचारे हमारे जो डेली वेजेस पे जो हमारे वेंडर्स काम कर रहे हैं क्या उनकी 3 लाख होगी, उनकी शायद उससे भी कम होगी। तो वो एक क्लियर जो है मतलब क्लैरिटी नहीं देता है, राइट। तो अगर हम देखें एवरेज income की बात करें, while average are useful for comparison they also hide disparities. देखिए कंपैरिजन ऑफ टू कंट्रीज देखते हैं, मंथली income है सिटीजन की इन रुपीस, कंट्री 1 में ए जो है, ठीक है, अगर देखिए ये कंट्री है ए और बी, तो अगर देखें 9500 एक सिटीजन की, 10,500 है, 9800 रुपीस है, फिर 10,000 है, 10,200 है, ऑन एन एवरेज इसका कितना आया 10,000। सिमिलरली कंट्री बी की बात करें 500, 500, 500, 500 और ये 48, ठीक है, तो भी कितना आया 10,000, राइट। इन स-, इनकी income भी इन सब में जुड़ के आई, राइट, इनकी income भी इन सब में जुड़ के आई। तो इस तरीके से वो कोई क्लियर आपको नहीं दे रहे। देखिए एक बार इसको देखते हैं, हम निकाल रहे हैं एवरेज income. मान लीजिए कंट्री ए है, ठीक है, कंट्री ए में कितना है 9500, प्लस कितना 10,500 प्लस आपका 9800 प्लस आपका 10,000 प्लस आपका 10,200। अब ये कितने पर्सन है, 1 2 3 4 5, तो 5 से डिवाइड करेंगे, टोटल पॉपुलेशन यही कहती है, तो कितना हो जाएगा ये, तो ये हुआ आपका 50,000, 50,000 डिवाइडेड बाय 5, ठीक है, कितना हो गया आपका 10,000, कितना आया 10,000 रुपीज पर पर्सन, ठीक है। अगर दूसरी कंट्री की बात करें, कंट्री बी की, 500 प्लस 500 प्लस अगेन 500, फिर 500 आपका प्लस 4800। अब पर्सन कितने सिटीजन हैं, 48,000, सॉरी 1 2 3 4 5, तो कितना आ गया 50,000 डिवाइडेड बाय 5, तो आपका हो गया 10,000 अगेन। तो एक क्लियर पिक्चर थोड़ी आ रही है, राइट, एक क्लियर पिक्चर नहीं आ रही है हमारे पास। चलिए income and other country जो क्राइटेरिया उसमें अगर देखें, country with no rich and no poor, जिसमें जहां पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ income होता है सही तरीके से, जहां पे अगर जैसे हम इसमें देखें, अगर हम इसमें देखें तो ज़्यादातर के पास एक सिमिलर सी ही income है, ऑन एन एवरेज सबके पास एक सिमिलर सी income है, तो ये एवरेज बहुत सही दिख रहा है और सही भी है, ठीक है। तो अब इस पिक्चर को देखें, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ income है, वी मेड द चेयर्स, मतलब इन सब ने जो है काम किया, country with no rich and no poor, ठीक है, एक एवरेज income बहुत सही आई है, नो रिच नो पुअर, सबने काम किया, सबका इक्वल शेयर है और अच्छा भी लग रहा है देखने में, राइट। अगर वही दूसरी बात देखें, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ income, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं चार लोगों के पास सिर्फ 500-500 रुपए हैं और एक के पास 48,000 है, फिर भी 10,000 ही एवरेज आ रहा है उन पांच जनों का मिला के। तो इसमें क्या है कि सिर्फ एक को जो है वो बेनिफिट है, ठीक है, एक के पास सब कुछ है, बाकी काम करे सब कुछ इनके हाथ में है। अगर हम देखें अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ income, हम इसको बोलेंगे अनइक्वल है, किसी के पास तो बहुत ज्यादा है, उसे एक के पास तो बहुत ज्यादा है, बाकी चार का क्या वो एडजस्ट कर रहे हैं, राइट, जो वो दिखा रहा है आपको वो। तो country with rich and poor, ठीक है, We made the chairs and he took them, ठीक है। और आपको पता है ना वो गरीब इंसान ही बहुत मेहनत कर रहा होगा, तो इस तरीके से ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ income जो है आपको दिखाया है और वो उसका आपको एक चार्ट भी दिया गया, राइट। तो इस तरीके से हमने देखा कि वर्ल्ड बैंक जो है हमारा वो कौन सा क्राइटेरिया यूज करता है, income का क्राइटेरिया यूज करता है, specially per capita income, average income. लेकिन ठीक है, एवरेज income यूज तो करता है पर ये सारी डिस्पैरिटीज को जो है नहीं शो करता है। अगर देखा जाए तो काफ़ी सारी डिस्पैरिटीज रह जाती हैं इसमें। और इसमें क्या है, अभी हमने देखा कि कौन सी रिच कंट्रीज होती है जिनका जो income है वो फोर, फोर, आई थिंक एक मिनट, यस, 49,300 से ज़्यादा होगा 2019 में के अकॉर्डिंग जो है, तो वो जो है आपकी रिच कंट्रीज होगी, और जिनकी income लेस देन यूएस डॉलर 2500 होगी वो आपकी जो है लो income कंट्रीज जो है वो काउंट की जाएंगी, राइट। चलिए विद दिस जो ये आपका income and other criteria वाला टॉपिक था वो खत्म होता है। आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर, यूट्यूब पर एंड हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर। आप हमें फॉलो कर सकते हैं WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। आप हमारे पास, हमारे पास E-Notes एंड ई बुक्स की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टॉप कोर्सेज की अगर हम बात करें, cbse दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी और राजस्थान बोर्ड की क्लासेस लगती हैं। हमारे पास वैदिक मैथ्स की क्लास भी है, क्रैश कोर्सेज भी है और स्पोकन इंग्लिश का कोर्स भी हमारे पास है। हम डील करते हैं इंग्लिश एंड हिंदी दोनों मीडियम के साथ। With this end of today's session, I hope you like this video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.